हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज का जो लेसन है उसमें हम बात करेंगे हल्दी के फ़ायदों के बारे में और हम हल्दी को हम घर पे कैसे पीसें। तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं कि ये है साबुत हल्दी। तो आज मैं इसे घर पे सिलबट्टा आपने सुना होगा, उस पे मैं इसे पीसने वाली हूँ। तो ये साबुत हल्दी मार्केट में बहुत इजीली अवेलेबल होती है। इसको बिना तेल के मैं भून रही हूँ, इसमें आपको कोई तेल नहीं डालना है, सिर्फ 2 से 3 मिनट तक आपको इसको भूनना है। तो आजकल क्या हो रहा है कि हम सब मार्केट जाते हैं और फटाफट से पिसी हुई हल्दी लेके आ जाते हैं, लेकिन हमें पता ही नहीं होता कि वो रियल है भी या नहीं, वो असली है भी या नहीं, कहीं उसमें कितने केमिकल्स मिले हैं, उसकी क्वालिटी कैसी है, उसमें कितने ज़्यादा कलर मिले हुए हैं। ज़रूरी नहीं है ओरिजिनल हल्दी का ही कलर हो, कलर मिला के भी उसको येलो, डार्क येलो किया जाता है, बहुत सारे केमिकल्स मिलाए जाते हैं। तो मैं सिर्फ आपसे इतनी गुजारिश करूंगी कि आप कोशिश करें मार्केट से साबुत हल्दी लेके आएँ और इसे इसी तरीके से घर पर पीसें। आप मार्केट से इसी तरह की आप साबुत हल्दी लाएं और इसे सारी ही एक साथ ही भून लें, ताकि उसमें कभी-कभी क्या होता है रखे रखे कीड़ा भी लग जाता है अगर काफ़ी टाइम तक रखी रहती है तो। अगर आप एक साथ सबको भून के रख लेते हैं तो उसमें कीड़ा भी नहीं लगता, तो भूनने का ये भी फ़ायदा आप लोगों को मिल जाता है। और आपको साबुत हल्दी भूनते वक्त ये ध्यान रखना है कि जो गैस है वो लो टू मीडियम रहे, और आप खुद देखेंगे कि इसमें से खुशबू आने लगेगी, थोड़ी थोड़ी हल्दी की खुशबू आने लगेगी, तब आप इस हल्दी को गैस पर से उतार लें। हल्दी को तो वैसे ही बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है, इसे गुणों का ख़जाना बोला जाता है और इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। इसीलिए शादियों में भी सबसे पहले हल्दी लगाई जाती है, हफ्ते पहले ही हल्दी की रस्म की जाती है क्योंकि बहुत ज़्यादा शुभ मानी जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे पीसते हैं। हमारी हल्दी भुन चुकी है और अब हम क्या करेंगे, इसको आप भिगो के रख सकते हैं। भिगो के रखने के बाद आप इसे, जो मैं इसे सिलबट्टे पे पीस के दिखाऊंगी, I hope आप सबके घरों में भी होगा, क्योंकि सिलबट्टे में बहुत ज़्यादा सब्ज़ी में इससे पिसी हुई हल्दी का स्वाद जो होता है सब्ज़ी में वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप भी कोशिश करें, अगर आपके घर में सिलबट्टा है, और अगर नहीं है तो आप मिक्सी में भी पीस सकते हैं। तो जब हल्दी भुन जाएगी, आपकी साबुत हल्दी भुन जाएगी, उसके बाद हल्दी को थोड़ी देर के लिए ठंडा करेंगे, वो ठंडी हो जाएगी। उसके बाद हम इसको पानी में भिगो देंगे, ताकि जब अभी हम सिलबट्टे पे इसे पीसेंगे तो वो सॉफ्ट हो जाए, वरना ये थोड़ी हार्ड होती है तो वो थोड़ा डिफ़िकल्ट रहता है। तो आप जब इसको पानी में रख देंगे वो सॉफ्ट हो जाएगी, फिर आप इस तरीके से उसको उसके ऊपर ऐसे कर लें। तो ये जो आप देख रहे हैं जो ऊपर वाला बट्टा होता है, इससे मैंने क्या किया है, मैंने इसको हल्दी को अच्छे से ब्रेक कर दिया है, तोड़ दिया है, ताकि मैं उसे आसान तरीके से मैं उसको अच्छे से पीस सकूं। आपको भी बहुत इसी तरीके से करना है, बहुत आसान है, बहुत सिंपल है। हल्दी से हमारा सदियों पुराना नाता है। हल्दी हमारी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं।
जब बचपन में खांसी या ज़ुकाम लग जाता था तो मम्मी मुझे हल्दी वाला दूध देती थी। आप सबकी भी मम्मियों ने पिलाया होगा हल्दी वाला दूध, और अभी भी बहुत लोग हल्दी वाला दूध रात को पीकर सोते हैं। फिर जो खांसी और ज़ुकाम होता था वो 1 से 1 और 2 दिन में ठीक हो जाता था। यह शुगर को भी ठीक करती है। रात को हल्दी वाला दूध पीने से शुगर कंट्रोल में रहती है। और कोशिश कीजिए कि आप हल्दी को घर पर ही पीसें, या मतलब कि मार्केट की हल्दी आप किसी भी ब्रांड की ले लें, उसमें मिलावट तो होती ही होती है, किसी में कम होती है, किसी में ज़्यादा होती है, लेकिन मिलावट ज़रूर होती है। इसलिए कोशिश करें कि आप साबुत हल्दी लाएं और घर पर ही पीसें। आप चाहें इसे मिक्सी में पीसें, वो भी अच्छी है, लेकिन सिलबट्टे पर पीसी हुई हल्दी की बात ही कुछ और है। गांव में आज भी ताज़ी हल्दी पीस कर ही खाना बनाया जाता है, तभी गांव में ज़्यादातर लोग स्वस्थ रहते हैं। हल्दी पीसने का सही तरीका इसी तरीके से है जिस तरीके से मैंने बताया आपको। तो हल्दी जो है वो एक एंटीसेप्टिक का काम करती है। आपने कभी नोटिस किया होगा, कभी आपको चोट लग गई होगी या कभी भी हल्का सा कट भी पड़ जाता है अगर चाकू से, तो मम्मी क्या बोलती है, फटाफट से हल्दी लगाओ, क्योंकि हल्दी से जो घाव होता है वो बहुत जल्दी भर जाता है और ठीक हो जाता है। सुबह सुबह हल्दी का पानी पीने से बहुत फ़ायदा करती है, जिससे आप बीमारियों से बचे रहते हैं। अपने खाने में भरपूर मात्रा में हल्दी का उपयोग करें और खुश रहें, स्वस्थ रहें। बहुत सारे औषधीय गुण होते हैं हल्दी में। हिंदू धर्म में हल्दी की गांठ से शादी का निमंत्रण भी दिया जाता है। हल्दी बहुत ही शुभ होती है। शादी से पहले लड़का लड़की को हल्दी की उपटन भी लगाई जाती है, जो कि शुभ शगुन माना जाता है। तो हल्दी के बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसे आप उपटन के तौर पर, जैसे मैंने बताया, लड़का लड़की को लगाया जाता है ताकि उनका रूप रंग निखर जाए। तो ज़रूरी नहीं है सिर्फ दूल्हा और दुल्हन को लगाया जाता है। अगर आप है मुंह में टैनिंग हो जाती है, आपके हाथ पैरों में टैनिंग हो जाती है, तो आप इस हल्दी का प्रयोग कर सकते हैं, अपने मुंह पे लगा सकते हैं, अपने हाथ पैरों पर लगा सकते हैं, तो जो आपकी खूबसूरती है उसमें चार चांद लगा देती है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और हल्दी से और जुड़ी हुई स्किन की ट्रीटमेंट्स के लिए अगर आपको चाहिए कि मैं उस पर लेसन्स बनाऊं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में एक बार कमेंट करके पूछ लीजिएगा, बता दीजिएगा, तो मैं उस पर भी आपके लिए लेसन बना दूंगी।
सो आप इसी तरीके से घर पे साबुत हल्दी पीस सकते हैं, बहुत ही आसान तरीका है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा। आपने देखा जैसे कि मैंने आपके सामने ही उसको हल्दी को भूना, साबुत हल्दी को भूना, फिर उसको ठंडा किया, फिर उसको पानी में भिगोया और फिर उसको बट्टे से थोड़ा सा कूटा पीटा <laughs> और फिर उसको मैंने इस तरीके से पीस दिया। ठीक है, तो आप देख सकते हैं मतलब अच्छे से वो पिस चुकी है। सो अगर आपको कहीं पे भी डिफ़िकल्टी आए, आपके घर अगर सिलबट्टा नहीं है तो एक बार मैं आपको इस ज़रूरी नहीं है सिलबट्टे पे ही पीसना है, इसको तरीका मिक्सी में भी पीसने का तरीका है, वो भी बहुत आसान है। सो अगर आपके घर मिक्सी है तो आप मिक्सी में पीस सकते हैं, क्योंकि मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि बाहर जो है वो बहुत ज़्यादा मिलावट वाली मिलती है, वो मतलब उसमें ना जाने कितने केमिकल्स मिले होते हैं। तो वही आजकल जो पेट की बीमारियाँ हैं वो कहीं ना कहीं इन चीज़ों से भी हो रही हैं कि हम बाहर का खा रहे हैं, बाहर का अनहेल्दी फूड खा रहे हैं, जिससे पेट में आजकल हर किसी को दिक्कत रहती है। तो आपने मेरी जितनी भी रेसिपी देखी होंगी, मैं कोशिश करती हूँ कि मैं ज़्यादातर घर का ही सामान, जो भी मसाले हैं, मैंने लास्ट रेसिपी में भी मसाले पीसने बताए थे। सो अगर आप चाहते हैं कि मैं मिक्सी में भी कैसे इसको ग्राइंड करते हैं, कैसे इसको पीसते हैं, तो आप मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा। वो भी बहुत आसान तरीका है, उसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सो इसी तरीके से आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट अच्छे से, ये देख सकते हैं बहुत अच्छे से पिस चुकी है। तो आप जितनी भी साबुत हल्दी लेके आएँ उसको छोटे छोटे क्यूब्स बना के रख लें, एक एक चम्मच के, जितनी हमें हल्दी की रिक्वायरमेंट होती है सब्ज़ी में डालने के लिए, इस तरह के छोटे छोटे क्यूब्स बना के रख लीजिए। और जब जब सब्ज़ी बनाएँ तो एक क्यूब उठाया और उसे हमने सब्ज़ी में डाल दिया। देख सकते हैं इस तरीके से आप चम्मच में आप क्वांटिटी ले सकते हैं जिस अकॉर्डिंग आप हल्दी यूज़ करते हैं, एक चम्मच दो चम्मच, तो वो चम्मच के अकॉर्डिंग आप बना के क्यूब्स रख लीजिए छोटे छोटे से। और जैसे आप सब्ज़ी बनाने जा रहे हो तो सुबह एक डाल दिया, दोपहर में एक। आप इसको फ्रीज़र में रखें, फ्रिज में नहीं रखना, फ्रीज़र में रख लें और फिर जब सब्ज़ी बनाते हुए वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगी जब उसमें आप बनाएंगे। सो ठीक है, तो I hope आपको आज का ये लेसन पसंद आया होगा। और जिसको भी सिलबट्टे वाली हल्दी पिसी हुई पसंद है, क्योंकि आज भी बहुत लोग हैं जिनको सिलबट्टे वाली हल्दी बहुत पसंद है, तो उन तक मेरी ये लेसन ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। Okay, so bye bye.